और अगली खबर खेल जगत से 57 किलोग्राम वर्ग की कुष्टी में एशिया में भारत का दबदबा है और इसी वर्ग में टोक्यो उलम्पिक्स में रवी दाईया ने सिल्वर मेडल भी जीता लेकिन दिल्ली के 16 साल स्टेडियम के ही अमन सहरावत ने एशिया चैंपिंशिप में गोल्ड जीत कर एशियाड और उलम्पिक्स के लिए भारतीय चैन करताओं के सामने एक मुश्किल खड़ी करती है 20 साल के अमन के माता-पिता करीब 8 साल पहले चल बसे और अब वो अपनी चोटी बहन और परिवार के लिए उलम्पिक पदक जीतने का आख़वाब देख रहे हैं कि अस्ताना में भारते पहलवानों ने 14 मेडल जीते सिर्फ एक गोल्ड मेडल जीता और वो अमन के नाम रहा अमन आपके लिए बहुत बड़ी बात है क्योंकि वर्ल्ड नमर वन को भी आपने हराया कैसे आप जेखते इसको इसी काड़े में रवी भी है है 57 किलोग्राम में जीता है हाँ जी रवी भी है वोल्ड नमर वन था उसकी वैसे मैं कुस्ति देखता था टाई तो पहले या जाती थी किसके साथ होनी है फिर मैंने उसकी पूरी रात कुस्ति देखी मतलब कि जो और के और के साथ होनी थी उनकी भी देखिया कैसे कैसे गोल्ड परी सोचके गया लड़ा था मैं कितनी बड़ी बात है आपके लिए अंडर 23 वर्ल्ट चैंपियन वी रहे लेकें सीने लेवल पे एशिया का गोल्ड लेना मतलब आपके लिए ड्रीम जो है ख्वाब है सपने जो बड़े हो गए यह बहुत मुश्किल था बहुत अ अच्छा लेकिन आपके उससे पहले दो चैलेंज एक तो इसन गेंस आपको जीतना पड़ेगा और उल्लिम्पिक्स क्वालिफाइग करने के लिए आपको उल्लिम्पिक मेडलिस्ट है रवी उनको हराना पड़ेगा नहीं अराना तो अलग बात है लेकिन हम अपनी ओड़त सो परसेंट देंगे तो फिर वह तो कुष्टी होगी उसमें देख जाया क्या होगा कोच साब इनके लिए या आप लोगों के लिए अच्छी बात है कि 57 किलोग्राम में हमारा डॉमिनेंस है लेकिन रवी ओलंपिक मेडलिस्ट है सिल्वर मेडलिस्ट आपको मतलब इनकी का मारा की पहलवान है विदेश चीए इक्स्पोर्ट है तो जरुट जर्वाऊ के दो गोल्ड है एक सिल्वर है और लगा ता तंक लगाता तीन घूल्ड है यह अलंपिका बहुत तो जर्भा और यह दोनों सो प्रसेंट करेंगे अपना जो ठीक करेंगा वो सिज जाएगा पहले बहुत इसनल पहले पहले के पहलों की पोजिशन आई है अमन बहुत टफ है सर देखे इनके मदर नहीं है फादर नहीं है एक बहन है उसकी सबसे बड़ा संघर्श है अमन आपके लिए सबसे बड़ा संघर्श जो है डिफिकल्टी परिशानी क्या रही है अब तक तो यह रही है सरू-सरू में आया था जब थोड़ा ऐसे लगा था मैं पापा की आदा थी लेकिन स्टेडियम कोज साब जो इन पूरी मद्द की मतलब अब ऐसा मैसुश नहीं हो रहा है और अपके लिए अगर रसर इनको एक पहलवान के तो देखे तो खास बात क्या सारे अटेक कर लेता जी लेक टायक उपर से अपने जो भी जैसी पोजिशन अगला पहलवान हो कह रहा है न मैंने सारी कुस्ति देखी है जो वोड़ चैंपिस हता तो उनकी फिलम देखते रहते हैं उसी में यह अटेक करना है डिपेंस करना यह पूर्य अगले मुझे आप मैं क्या अलग है उनसे अलग के लिगाशन को हाई उसकी विचलने कुष्ति है मेरी बिचलने कुष्ति है भाची रही ही स temos सियए इसम – जैक विशे वाल्ट वेस्ट और आप शेया रह यह जिए वेस्या वेस्ग एशी और अिशीया पर आधày बड़ी वे मेड़े रखेंगा झाल झाल